Charles OLIVEIRA VS JUSTIN GAETHJE. दोस्तों ये है मेन इवेंट आने वाले UFC कार्ड यानी कि UFC 274 OLIVEIRA VS GAETHJE का। दोस्तों कल हम बात कर रहे थे इस फाइट के बारे में कि किस तरीके से बहुत मुश्किल है मेरे लिए एक फाइटर पिक करना विद कॉन्फिडेंस। हाँ, हम सबका होता है हर फाइट में एक फेवरेट फाइटर जो हम चाहते हैं जो जीते, जिसको हम सपोर्ट कर रहे होते हैं, आई एग्री। बट इस फाइट में साफ साफ पिक करना किसी एक फाइटर को कि भाई ये फाइटर तो पक्का ही जीतेगा, बहुत मुश्किल है दोस्तों, बहुत मुश्किल है। और ऐसा बहुत बार होता है खासकर इस डिवीजन में जहाँ पे बहुत सारे फाइटर्स हैं जो कि बहुत क्लोज हैं in terms of skill set, experience, everything. और आई थिंक मेरे लिए ये कुछ वैसी ही फाइट है जहाँ पे बहुत मुश्किल है विद हंड्रेड परसेंट कॉन्फिडेंस मैं बोलूँ कि यार ये फाइटर जीतेगा। नाउ अगर आप इस फाइट को देखें एक तरीके से, ओलिवेरा अपनी जो लास्ट दो फाइट में वो एक्सपीरियंस कर चुके हैं टॉप लेवल स्ट्राइकर डस्टिन पोरिये और माइकल चैंडलर। आई मीन जो राउंड वन था लास्ट फाइट का उनका अगेंस्ट डस्टिन पोरिये, बिल्कुल साफ साफ पंचेस से वो ट्रेड हो रहे थे। कुछ पंच खाए ओलिवेरा ने, कुछ लगाए भी, बट ज़्यादा खाए। बट ऐसा लगा नहीं किसी भी टाइम मुझे कि वो बहुत अनकंफर्टेबल है या बच रहे हैं कि यार नहीं मुझे नहीं बिल्कुल उलझना। हाँ, उन्होंने अल्टीमेटली किया अपना एग्जीक्यूट गेम प्लान जो कि था उनका obviously BJJ, but still I feel कि ही फेल्ट कंफर्टेबल। वो ये नहीं जाती उन्होंने स्टार्ट कर दिया कि चलो let me try grappling, let me try you know take down, ऐसा उन्होंने नहीं किया। विद पेशेंस उन्होंने ट्राई किया। माइकल चैंडलर वहाँ पे उनके पास बहुत पावर है चैंडलर, एंड चैंडलर ने बिल्कुल दिखाई वो पावर। बट <laughs> ओलिवेरा डेफिनेटली वो दो जो बड़ी फाइट्स थी जो कि बहुत टफ थी उनके लिए, एंड दोनों ही फाइट में लगा कि शायद वो अब मुश्किल में हैं, बट वहाँ से वो उभर आए और वो फाइट जीत गए। नाउ यही मेरा सवाल है कि जब डस्टिन पोरिये और माइकल चैंडलर जो कि एक तरीके से इन टर्म्स ऑफ एक्सपीरियंस ज़्यादा एक्सपीरियंस फाइटर हैं और उनके पास ज़्यादा आई थिंक ऑप्शंस हैं पंचेस करने के, वो शायद उतना अच्छा काम नहीं कर पाए। नाउ ऑब्वियसली गेची एक इवॉल्व फाइटर हैं, वो धीरे धीरे काफ़ी इवॉल्व हो रहे हैं, खासकर after Tony fight with patience वो खेल रहे हैं, भावनाओं में नहीं बह जाते। बट आई फील कि जिस हिसाब से हम देखते हैं गेची को, जो एक तोड़ है उनकी पूरी गेम प्लान की वो है grappling. I am hundred and ten percent sure Gaethje versus Khabib fight कम से कम पाँच दस बार देखी होगी चार्ल्स ओलिवेरा उनके फाइट कैंप में में कि यार दिस इज़ द प्लान, ऐसे करना है डोमिनेट।
गेची को। वेल, khabib फाइट में यहाँ पे एक अलग बात थी कि Khabib is a bigger fighter, there is no doubt. Khabib उस दिन भी बड़े थे और जब ये फाइट हो रही थी डेफिनेटली जब वो हुआ टेक डाउन तो जो वेट है डेफिनेटली, और ऑब्वियसली khabib एक अलग लेवल पे हैं, बट वो जो एडवांटेज थी आई थिंक वो यहाँ पे नहीं रहेगी with Oliveira, because Oliveira by default इतने बड़े फाइटर नहीं हैं। चार्ल्स गेची डेफिनेटली ने कई बार कहा है कि he can fight in 170, but वो परफेक्ट हैं फॉर 155। और इसका मतलब ये है कि फाइट डे के दिन थोड़ा सा शायद साइज होगी एडवांटेज विद गेची, जो अब तक मैं देख रहा हूँ, जो कि हिस्ट्री है उनकी वेट, वेट कट की या बाकी और चीज़ों की। नाउ एक तरीके से ये एक लास्ट चांस भी है फॉर जस्टिन गेची। अगर आप देखें लास्ट टाइम उनकी फाइट हुई थी अगेंस्ट khabib, अब वो फाइट कर रहे हैं फिर से एक बार, और क्योंकि इतनी ये टफ डिवीजन है कि बार बार चांस मिलना बेल्ट के लिए बहुत मुश्किल होगा, बहुत मुश्किल। तो वो शायद ये जानते होंगे कि यार ये मेरा दूसरा चांस है एंड हु नो शायद लास्ट चांस है इस डिवीजन में फाइट करने का और बेल्ट जीतने का, सो क्यों ना मैं इसका फ़ायदा उठाऊँ। वेल फ्रैंकली दोस्तों, हालांकि कल मैंने कहा था इन लाइव चैट की maybe I will prefer Oliveira हल्का सा, बट वो हल्का सा इसलिए है because I am not not confident, I am not sure कि क्या सच में ओलिवेरा ये फाइट जीत जाएंगे। एंड आई स्टिल बिलीव दोस्तों कि ये 50-50 फाइट है और इसलिए ये फाइट इतनी इंटरेस्टिंग है कि बहुत मुश्किल है कहना कि ये फाइट कौन जीतेगा। और दोस्तों ऐसी ही फाइट है वो बहुत अच्छी होती है। दोस्तों एनीवे, हम एक तरीके से स्टार्ट कर रहे हैं हमारे आने वाले कार्ड का एक प्रीव्यू इस वीडियो के साथ। And obviously we will talk more about this fight in detail, breakdown, preview, live chat, everything दोस्तों, एवरीथिंग। दोस्तों ये था मेरा वीडियो। What do you think ये फाइट कौन जीत सकता है या ज़्यादा चांस है जिसके पास ये फाइट जीतने का, बताइए मुझे कमेंट्स के अंदर। मिलते हैं नेक्स्ट टाइम।